Hello my dear students, welcome to definitesuccess Pathshala. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका मैथ्स मेंटर राहुल एंड आप कर रहे हैं हमारे साथ क्लास नाइन तो लेकर ट्वेल्थ तक के सारे क्लासेस के टॉप क्वालिटी एजुकेशन के साथ अपनी पढ़ाई को मजबूत, मतलब स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं अपने बेसिक्स को और अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। आज का जो अपना सेशन है वो है क्लास टेंथ के फोर्थ चैप्टर का लास्ट सेशन, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं नेचर ऑफ द रूट्स नाम के टॉपिक को और साथ ही साथ कवर करेंगे Exercise 4.3 को। अब नेचर ऑफ द रूट्स क्या होता है, तो देखो पिछले सेशन में हमने रूट्स के बारे में पढ़ा था, राइट। आपको अगर वो सेशन आपने नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक बार वहां से जाके देख सकते हैं। तो जब आप रूट्स के बारे में पढ़ते हैं तो रूट्स बेसिकली क्या होते हैं, रूट्स को अगर हम बहुत सिंपल भाषा में समझें तो वो x की वह वैल्यू होती है, x की वह वैल्यूज होती हैं जो हमारे इक्वेशन को सही साबित करें, हमारे इक्वेशन को सेटिस्फाई करें, ठीक है। इक्वेशन को सेटिस्फाई करें या फिर जो हमारी इक्वेशन है उसको ज़ीरो के बराबर प्रूफ करना होता है हमें, या फिर ज़ीरो के बराबर वो होती हैं तो उस प्रोसेस को सही साबित कर दे कि हाँ भैया ये ज़ीरो के बराबर है, यानी x की वैल्यू रखते ही, x रखते ही इक्वेशन हो जाए ज़ीरो, ठीक है। अब अगर आप देखोगे या फिर थोड़ा सा रिवाइंड करोगे तो आपने एक चीज जो देखी होगी और जो आपको यहाँ पे चर्चा करनी हमें, वो ये कि किसी भी quadratic equation का एक स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, that is a x square plus b x plus c, right. अब अगर आप एग्जाम्पल्स देखोगे, जैसे मान लो हमने अब तक जितने क्वेश्चंस किए हैं उसमें एक्स स्क्वायर जैसा था वैसा ही रहता है, x जैसा था वैसा ही रहता है। फर्क किसका आता है? फर्क आता है उनके कोएफिशिएंट्स का। कहीं पे कोएफिशिएंट्स पॉजिटिव, कहीं पे नेगेटिव, कहीं पे फ्रैक्शन, कहीं पे आपके इररेशनल नंबर्स, कहीं पे रूट वाले नंबर्स। इन आपके कोएफिशिएंट्स के वजह से ही आपकी इक्वेशन को नए नए रूप मिलते हैं, राइट। अब इसीलिए यहां पे जब आप देखते हो कि आप इक्वेशन को जब सॉल्व करते हो तो इनका बहुत बड़ा रोल रहता है। इसीलिए इनकी सहायता से, कौन से, ये जो हमारे ए बी सी आते हैं, इन्हीं की सहायता से हम हमारे रूट्स का नेचर थोड़ा सा प्रिडिक्ट कर पाते हैं बिना इक्वेशन को सॉल्व किए। और आज के सेशन में हम उसी पे कॉन्सेंट्रेट करने वाले हैं, ठीक है। अब उसके पहले एक देखो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है। यूं तो आपके जो, आपका जो मॉडर्न सिलेबस है जो कि अभी करंटली चल रहा है उसमें ये फॉर्मूला आपको नहीं पढ़ाया जाता है, पर फिर भी यहाँ पे इसका ज्ञान होना जरूरी है। इस फॉर्मूले का नाम है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। ये फॉर्मूला क्या करता है, देखो आपने पिछले सेशन में फैक्टराइजेशन की बात करी थी, राइट। हर quadratic equation का आंसर फैक्टराइजेशन से आ जाएगा इस बात की गारंटी नहीं है।
कुछ स्पेसिफिक quadratic equations ही होती हैं जिनका आंसर आपका फैक्टराइजेशन से आ जाता है, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से आ जाता है। परंतु जो बची हुई इक्वेशंस हैं, क्योंकि हर एक का सॉल्यूशन हमें निकालना ही निकालना है, वो आता है इस फॉर्मूला से, जिसमें ए बी सी जो है हम हमारी इक्वेशन से पिक करते हैं, फिर यहाँ पे रखते हैं और सॉल्व करने पे हमें x की वैल्यू मिल जाती है। ठीक है, अब इसमें अगर आप देखोगे तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल या फिर जो क्रूशल आपका कह सकते हो पार्ट है, वो है ये रूट के अंदर रखा हुआ b square minus four A C. ठीक है, क्योंकि ये बहुत कुछ डिटरमाइन करता है हमारा सॉल्यूशन कैसा होगा, क्योंकि b और a तो हम डायरेक्टली पिक करते हैं, पर यहां पे हम थोड़ा सा कैलकुलेशन करते हैं, इसीलिए ये जो होता है इसको हम बहुत ही अच्छे से सहेज के रखते हैं और इसकी अलग-अलग वैल्यूज पे हमें अलग-अलग आंसर मिलते हैं। जैसे कि अगर b square minus four A C zero से बड़ा है, सिंपल फंडा समझना, अगर b square minus four A C zero से बड़ा है तो आपको मिलते हैं दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। क्या मिलते हैं? दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। अब आपको जब क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में तो आपको वो रूट्स नहीं निकालने हैं, अगर आपको नेचर पूछा गया है तो आपको नेचर बताना पड़ेगा। तो नेचर बताने का जो फॉर्मूला है हमारा वो डिराइव कहां से हुआ, उसकी जर्नी यहां पे आपको दिख रही है। ये रहा फॉर्मूला, जो बड़ा वाला फॉर्मूला है जिसके अंदर से एक सब पार्ट निकाल के हमने उसको यूज किया नेचर डिसाइड करने में। तो नेचर निकालने का फॉर्मूला है बी स्क्वायर यानी आपके x का coefficient minus four into x square coefficient into c का कोएफिशिएंट। ठीक है, ये जो दो वैल्यूज हैं ये आपके वो दो रियल रूट्स हैं, लेकिन आपको इस पे चर्चा नहीं करनी, आपको सिर्फ नेचर बताना है, तो आप सिर्फ उसका यूज करोगे। अगर आपकी ये वाली वैल्यू कौन सी, b square minus four A C, जिसको आम भाषा में कहा जाता है डिस्क्रिमिनेंट, क्या कहा जाता है? डिस्क्रिमिनेंट, या फिर शॉर्ट में इसको बहुत लोग ऐसे डी भी लिख देते हैं। अगर ये जीरो से बड़ा है तो आप नेचर पे क्या टिप्पणी करोगे? आप नेचर पे टिप्पणी करोगे कि टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। आपको एग्जामिनेशन में ऐसा ही पूछा जाएगा। ठीक है, बस ये आता कहां से वो बताना थोड़ा जरूरी था और इस बारे में ज्ञान होना जरूरी है, इसलिए हमने यहाँ पे उसको एलैबोरेट किया। पर मोटा माटी यहाँ से आपके जो टेक अवेज होंगे वो बहुत सिंपल है कि एक फॉर्मूला होता है b square minus four A C, जिसको हम डिस्क्रिमिनेंट कहते हैं, जिसकी सहायता से हम किसी भी इक्वेशन के रूट्स का नेचर बताते हैं। तो अगर वो वैल्यू जीरो से बड़ी आती है तो हम कहते हैं टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। ठीक है, अगर वो वैल्यू किसके बराबर आ रही है, यहां पे देखो, अगर वो वैल्यू जीरो के बराबर आ रही है तो फिर आप कहते हो टू इक्वल रियल रूट्स। क्या कहते हो आप? Two equal real roots. अगर वो वैल्यू लेस देन जीरो आ रही है, ठीक है, तो आप कहते हो कि यहां पे आपके होंगे नो रियल रूट्स।
ठीक है, since b square minus four a c determines, ये डिटरमाइन करता है कि quadratic equation के दो रियल रूट्स होंगे या नहीं, इसीलिए इसको डिस्क्रिमिनेंट कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? डिस्क्रिमिनेंट कहा जाता है, क्योंकि इसी की सहायता से आप बता पाते हैं कि नेचर का रूट्स कैसा होगा। आप इक्वेशंस के बीच में थोड़ा सा कह सकते हो कि आप डिटरमाइन कर पाते हो, डिस्क्रिमिनेट कर पाते हो कौन से रियल रूट्स वाले और कौन से नहीं है। Is this clear? यहां तक कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर। चलिए, तो सिंपल एप्लीकेशन है, एक बार दोबारा देखना क्या होगा, जो हमारा अब तक कहानी था उसका सार क्या होगा। तो मूलतः एक क्वाड्रेटिक फॉर्मूला होता है जिसकी सहायता से हम किसी भी quadratic equation के सॉल्यूशंस तक, रूट्स तक पहुंच सकते हैं। लेकिन वो फॉर्मूला हमें अभी स्टडी नहीं करना है, बस उसके बारे में हमें ज्ञान होना चाहिए। ठीक है, what is important to understand here is कि उस फॉर्मूले का एक सब पार्ट है that is b square minus four a c, जिसकी वैल्यू के हिसाब से हम डिसाइड करते हैं कि हमारे रूट्स कैसे होंगे। अगर वो वैल्यू जीरो से बड़ी है तो हम कहते हैं कि भैया वहां पे आपको टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स मिलेंगे। अगर वो value b square minus four a c की जीरो के बराबर है तो हम कहते हैं दो इक्वल रियल रूट्स मिलेंगे। अगर वो वैल्यू लेस देन जीरो है तो हम कहते हैं कि रियल रूट्स नहीं होंगे। एक बार इस वाले स्लाइड की, इस वाले स्क्रीन की स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि ये कहानी का सार है इस पूरे सेशन का। अब अपन कुछ एग्जाम्पल्स को अप्रोच करेंगे जिससे हमारी अंडरस्टैंडिंग और डेवलप होगी। ठीक है, अब देखो उन्होंने क्या बोला है, सवाल आपसे सिंपली बोल रहा है find the discriminant, find the discriminant of the quadratic equation and hence find the nature of its roots. तो हमारी इक्वेशन क्या है, तो यहाँ पे आपने दिया है भैया अकॉर्डिंग क्वेश्चन के हिसाब से आपकी इक्वेशन क्या है, तो इक्वेशन है आपकी two x square minus four x plus three equal to zero. ठीक है, तो हमारा काम क्या होगा, यहाँ पे हम लिखेंगे भैया हेयर, इधर पे आइडेंटिफाई करेंगे a is equal to two है, b is equals to minus four है, c इक्वल टू थ्री है। तो वो भी अपन लिख देते भैया यहाँ पे कि c इक्वल टू थ्री। चलो अब using d is equals to b square minus four a c, यानी डिस्क्रिमिनेंट का formula d is equals to b square minus four a c, we get. अब यहाँ पे आप देखोगे तो भैया d आ जाएगा इक्वल्स टू बी स्क्वायर, यानी यहाँ पे हो गया माइनस ऑफ फोर का स्क्वायर माइनस फोर इंटू ए की जगह आ जाएगा टू एंड सी की जगह आ जाएगा थ्री। तो ये हो जाएगा d equals to minus of four का स्क्वायर कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा सिक्सटीन माइनस फोर टू ज़ा एट, आठ तिया चौबीस, ट्वेंटी फोर, तो ये हो गया minus eight. Since D is less than zero, therefore no real roots. ये हमारा आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का। इतना ही करना है बस हमको, जब भी हमें Nature of Roots निकालने को बोलेंगे तो कोई ज़्यादा मेहनत नहीं, कोई ज़्यादा इसमें कुछ दिमाग नहीं लगाना हमको, बस जितना यहाँ पे बोला है उतना ही करना है। क्लियर है, इजी है, कोई दिक्कत तो नहीं है, जरा सी भी नहीं सर। चलिए बहुत बढ़िया। अब इसके बाद देखो एग्जाम्पल 8 देखो, ठीक है। आपको क्या बोला गया यहाँ पे, a pole has to be erected at a point on the boundary of a circular park of diameter 13 metres, ठीक है, such that in such a way that the differences of its distance from the two diametrically opposite fixed gates on the boundary is 7 meters. It is, if it is, is it possible to do so? If yes, at what distance from the two gates should the pole be erected? अब देखो यहाँ पे काफी कुछ दिया है। पहली बात तो क्या कह रहे हैं, आप एक पोल लगा रहे हैं at a point on the boundary of the circular park. एक सर्कुलर पार्क है जिसका डायमीटर कितना है, 13 मीटर्स। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले एक सर्कल का शेप बना लेते हैं ताकि हम सवाल अपना इजीली सॉल्व कर पाएँ। ठीक है, एक मिनट रुको, इसका हम कलर तो सही कर लें, कलर इसका ब्लैक आ रहा है, वाइट ले लेते हैं। चलिए मोटा माटी मान लीजिए ये हमारा सर्कुलर पार्क है, ठीक है। अब इसका डायमीटर कितना बोला उन्होंने, तो उन्होंने कहा है भैया इसका डायमीटर जो है वो है 13। तो मान लीजिए हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया डायमीटर, कोशिश करेंगे स्ट्रेट बनाने का, नहीं हो पाएगा स्ट्रेट तो फिर देखा जाएगा। चलिए थोड़ा सा और, परफेक्ट, ठीक है। This is our diameter, diameter is how much, diameter is 13 metres. चलिए ये हमने लिख दिया यहाँ पे 13 metres. A pole has to be erected at a point on the boundary of a circular park. Circular park की बाउंड्री पे आपको एक पोल लगाना है, ठीक है। चलिए अब अगर आप उस पोल को फिट करेंगे तो मान लीजिए आपने कहा उस पोल को हम कहाँ लगा रहे हैं, उस पोल को मान लीजिए आपने कहा हम लगा रहे हैं यहाँ पे इस पॉइंट पे, ठीक है। एक मिनट, तो वो पोल तो हमें इरेक्ट करना नहीं, हमसे हमें सिर्फ वो पॉइंट आइडेंटिफाई करना है। तो मान लीजिए हमने कहा कि वो पोल इस पॉइंट पे लग रहा है और इसको नाम दे दिया हमने कितना, इसको नाम दे दिया हमने P, ठीक है। अब ये कह रहे हैं कि in such a way that differences of its distance from the two diametrically opposite gates A and B। तो हम जरा ये दो गेट बना लेते हैं। पहला मान लीजिए हमने यहाँ बनाया तो ये हो गया आपका गेट ए, ये हो गया गेट बी, ठीक है। लिख भी देते हैं यहाँ पे हम, तो इसको हमने बोला गेट ए और इसको बोला गेट बी, ठीक है। अब इसका क्या है, डिफरेंसेस ऑफ इट्स डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस फ्रॉम द पोल, किसका डिस्टेंस, इन पॉइंट्स का डिस्टेंस फ्रॉम द पोल कितना है, वो आपने कहा है सेवन मीटर्स, राइट। तो आपने यहाँ से एक बना दिया, पहली बात तो ये इस तरीके से लाइन बना दी, ये डिस्टेंस, ठीक है, और एक बना दी इधर से। चलो भैया तुम तो फिट हो जाओ, फिक्स हो जाओ एकदम बढ़िया, हिलना नहीं, शाबाश। दूसरी लाइन आपने यहाँ से ड्रॉ करी और उसको भी यहीं पे लाके छोड़ दिया, ये हो गया उनका डिस्टेंस, ठीक है। अब आपका क्या कहना है कि भैया opposite that the the differences of its distance, ये उनका डिस्टेंस हो गया। डिस्टेंस को आप कैसे लिखोगे सर? डिस्टेंस को हम नॉर्मली बोलेंगे यहाँ पे पी ए और पी बी, तो आपने कहा पी ए माइनस पी बी, है ना। क्या हुआ ये आपने कहा कि टू डायमेट्रिकली अपोजिट हो गए ए और बी, उनके बीच का distance should not be on the कितना सेवन, सच दैट हाँ distance is equals to seven. फिर समझना एक बार इस लाइन को, in such a way that differences of its distances from the distances from the two diametrically opposite gates, a fixed gates A and B on the boundary is seven meters. तो क्या हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि PA minus PB would be equal to seven meters? Is this clear? क्या यहाँ तक कोई दिक्कत जरा से भी नहीं सर, ये तो बड़ी आसानी से हो गया। तो मान लीजिए अगर, मान लीजिए अगर हमने इसको बोला x डिस्टेंस, ठीक है, किसको बोला हमने, PA को बोला x डिस्टेंस, तो x minus PB is equals to seven. तो अब यहाँ पे हो जाएगा दूसरा कितना, दूसरा हो जाएगा sir x minus seven equals to PB, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर। तो ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो सर ये हो जाएगा x माइनस सेवन। चलिए बहुत बढ़िया। अब इसके हिसाब से अब आप देखोगे तो यहाँ पे हमारा ये है डायामीटर, तो ये हो गया angle in the semi circle, तो ये एंगल होना चाहिए 90 डिग्री। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या, यहाँ पे हम यूज करेंगे किसको, पाइथागोरस थ्योरम को। तो using Pythagoras theorem we get, चलो क्या मिलेगा हमें, तो सर हमें मिलेगा P A square plus P B square, दोनों साइड्स के लेंथ का square is equals to A B square. तो पी ए मतलब कितना हो गया सर, पी ए मतलब हो गया एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे आया एक्स माइनस सेवन का square is equal to thirteen square. अब मेरा पहला कार्य क्या होता है, मेरा पहला कार्य है इक्वेशन को बनाना, तभी तो मैं बता पाऊंगा कि ये पॉसिबल है कि नहीं है। तो मैंने स्क्वायर किया यहाँ पे, तो x square plus x square plus forty nine minus fourteen x minus one sixty nine जो कि है थर्टी नाइन, थर्टीन का स्क्वायर इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे हो जाएगा two x square minus fourteen x कितना हो जाएगा plus one twenty equal to zero. ठीक है, इतना क्लियर है। प्लस की minus, sorry minus one twenty, plus नहीं होगा। अब प्लस क्यों नहीं होगा भैया, क्योंकि आप अगर यहाँ पे ध्यान दोगे तो वो माइनस वन सिक्सटी नाइन है और प्लस फोर्टी नाइन, तो माइनस वन ट्वेंटी आएगा। अगर मैं पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर दूं तो x square minus seven x minus है ना, हाँ minus seven x minus sixty is equal to zero. अब मेरा यहाँ पे वेरिफिकेशन कैसे होगा, तो वो होगा डी से। तो आप यहाँ पे बोलोगे using d is equals to b square minus four a c. D कितना होता है सर, बी स्क्वायर मतलब माइनस सेवन का square, so minus seven square minus four into a की जगह आ जाएगा यहाँ पे वन और सी की जगह आ जाएगा यहाँ पे माइनस सिक्सटी। ठीक है ना जी सर, कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर, यहाँ तो बड़ी आसानी से काम हो गया। ठीक है, अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आप फर्दर इसको सॉल्व करोगे तो d would be equal to forty nine positive, minus minus हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा टू एटी नाइन। ठीक है, सॉरी कितना हो जाएगा टू, ये हो जाएगा six four twenty four, two forty nine हो जाएगा। उसके बाद प्लस करने पे हो जाएगा, है ना, तो डी हो जाएगा प्लस ऑफ टू फोर्टी। तो आप करोगे d would be equal to two eighty nine which is more than zero. तो यहाँ पे लिखोगे d is greater than zero, मतलब आपके पास आएंगे दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। ये हमारा इवैल्यूएशन है। अब हमको क्या करना पड़ेगा, अब हमें डिस्टेंस निकालना भी पड़ेगा, तब तो हमारा ये हो पाएगा। चलो क्लियर हो गया, इतना अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई। सवाल को समझ के डायग्राम बनाना यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट था, उसी के हिसाब से फिर आपकी इक्वेशन बनती। यहाँ पे देखो क्या लिखा है, इंपॉर्टेंट क्या था ये सबसे पहले आपका कि डायग्राम कैसे बनेगा, तो एक सर्कल बनाया, एक डायमीटर बनाया, उसके बाद फिर बाकी सारी चीजें बनाई और फिर अपना आंसर बताया। ठीक है, चलिए अपन एक ब्लैंक स्क्रीन ले लेते हैं जहां पे हम इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। इक्वेशन है हमारी x square minus seven x, तो इक्वेशन है भैया x square minus seven x minus sixty equal to zero. Break, तो आप यहाँ पे क्या करोगे सर, ट्वेल्व और फाइव जो हर बार करते आए हैं, तो x square minus twelve x plus five x हमने पहले भी किया है ऐसा एक सवाल, उसमें भी हमारा आंसर आ गया था। तो आपका यहाँ पे हो जाएगा x कॉमन लेके x माइनस ट्वेल्व, यहाँ पे प्लस फाइव कॉमन लेके x माइनस ट्वेल्व, आपके दो फैक्टर्स आएंगे, या तो x माइनस ट्वेल्व या फिर x प्लस फाइव।
तो आपका x आएगा या तो 12 या फिर minus five. Now if you look at it, 12 आपका आंसर है। अगर एक साइड है आपकी 12 जिसको हमने कहा था, तो आप कहोगे यहाँ पे distance from, distance of pole from gate A is equals to 12 metre and gate B में कितना हो जाएगा, तो सर गेट बी में हो जाएगा 12 माइनस 7 यानी 5 मीटर्स। ठीक है, तो आपके दो आंसर आए 12 मीटर और 5 मीटर। ठीक है, क्लियर है जी सर, कोई दिक्कत तो नहीं, जरा से भी नहीं सर, आसानी से हो गया। हाँ जी सर, चलिए बहुत बढ़िया। अगर आप दोनों पार्ट्स का स्क्रीनशॉट लेना चाह रहे हैं तो एक बार देख लीजिए यहाँ पे। ठीक है, एंड देन सेकेंड पार्ट हमारा ये रहा। चलिए बहुत बढ़िया, गुड टू गो। तो एक से 12 मीटर, दूसरे से 5 मीटर दूर। एग्जाम्पल 9 कह रहा है इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालो, फाइंड करो और फिर Nature of Roots बताओ। Find them if they are real, अगर रियल हैं तो फिर उनको फाइंड भी करो। चलिए, तो इक्वेशन है आपकी three x square minus two x plus one by three equal to zero. A की वैल्यू है यहाँ पे कितनी, 3, बी की वैल्यू है माइनस टू एंड सी की वैल्यू है वन बाय थ्री। क्या है भैया, तो आपका डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला होता है, डिस्क्रिमिनेंट होता है d is equals to b square minus four A C. ठीक है, तो d would be equal to minus two square minus four into A की जगह रख दोगे 3 और सी की जगह रख दोगे वन बाई थ्री। थ्री से थ्री हो जाएगा कैंसिल। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर जब आप करोगे तो वो हो जाएगा 4, यहाँ पे हो जाएगा 4, डी की वैल्यू आई 0, d is equal to 0, अर्थात two real, two equal real roots, या फिर आप ऐसा कह सकते हो कि रियल तो हैं पर इक्वल रूट्स होंगे आपके। तो अब अपन को इसको सॉल्व करना है, जो अपना अगला कार्य होगा कि इस इक्वेशन को सॉल्व करके फाइंड करना, क्योंकि रियल तो है, इक्वल है तो क्या हुआ, रियल तो है ना भैया, मतलब हमें सॉल्व तो करना पड़ेगा। तो चलिए अब हमारा कार्य होता है इनको सॉल्व करना, बताओ कैसे करेंगे इसको सॉल्व। तो चलिए अपन ले लेते हैं एक ब्लैंक स्लाइड, यहाँ पे इक्वेशन लिख लेंगे three x square minus two x, तो आपने लिखा three x square minus two x plus one by three equal to zero. Solve करने का क्या तरीका है सर, एक तो मल्टीप्लाई कर दो इक्वेशन को 2 से, तो आपने कहा यहाँ पे मल्टीप्लाई 3 से, sorry multiply by 3, multiplying by 3 we get. अब ये पॉसिबल क्यों है, क्योंकि उस तरफ 0 है, तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो वो 0 से होगा, तो वहां पे भी वो कुछ इंपैक्ट नहीं कर पाएगा। तो ये हो जाएगा nine x square minus six x plus one equal to zero. दो नंबर जिन्हें मल्टीप्लाई करने पे 9 आए, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे 6 आए, बहुत इजी है, minus three x minus three x plus one equal to zero.
थ्री एक्स कॉमन लेंगे आप, अंदर आएगा थ्री एक्स माइनस वन, यहाँ से माइनस वन कॉमन लेंगे, अंदर आएगा थ्री एक्स माइनस वन। तो आपके दो फैक्टर्स क्या हो गए, एक हो गया थ्री एक्स माइनस वन, दूसरा जो बचेगा वो भी हो जाएगा थ्री एक्स माइनस वन, तो आपका एक्स आ जाएगा वन बाय थ्री या वन बाय थ्री, और वही हमें चाहिए था। हमने क्या कहा था, दो रियल रूट्स आएंगे लेकिन इक्वल आएंगे, तो दो रियल आए लेकिन इक्वल आए। और इसका एक और तरीका क्या हो सकता है सर, एक तरीका ये हो सकता है कि आपने लिखा three x square minus two x plus one by three equal to zero. अब देखना मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए वन, क्योंकि आइडियली इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करोगे three x square into one by three करोगे तो आंसर आपका आ जाएगा वन एक्स स्क्वायर, और ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे चाहिए टू, तो आप अगर फैक्टराइज करोगे तो minus one x minus one x ऐसा होगा। इन दोनों में से आपने लिया कितना, थ्री एक्स कॉमन, तो अंदर आ जाएगा भैया x minus one by three. क्यों, चलो इसके पास तो थ्री था इसलिए कॉमन ले लिया, उसके पास थ्री नहीं है इसलिए डिवीजन में आ गया, क्योंकि आपने बाहर कॉमन खींच लिया है। कल को जब इसे वापस मल्टीप्लाई करोगे तो वन एक्स ही मिलेगा, चाहे तो एक बार करके देख लो। यहाँ से लिया आपने माइनस वन तो भी आपको अंदर मिला x minus one by three bracket close. तो आपके दो फैक्टर्स कौन से कौन से हो गए सर, एक हो गया x minus one by three और दूसरा हो गया थ्री एक्स माइनस वन। दोनों को ही अब आप जीरो के बराबर रखोगे तो x मिलेगा या तो वन बाय थ्री या फिर one by three. In any case आपका आंसर तो सेम आ रहा है, ठीक है। तो जो मेथड आपको अप्रोच इजी लगे आप वो ले सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा आपको सोच समझ के करना पड़ेगा, गलती होने के चांसेस भी हैं, तो आप यहाँ पे थोड़ा आराम से करना, ठीक है। चलो गुड टू गो है जी। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज शुरू हो रही है। एक्सरसाइज है कौन सी, ये है भैया 4.3 चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज। आपको क्या बताना है, Nature of the Roots बताना है, और अगर रियल है तो रूट्स फाइंड भी करने हैं। चलिए सबसे पहले वाले में ए की वैल्यू हो जाएगी टू, बी की वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री, सी की वैल्यू है फाइव, ठीक है। D square, D is equals to B square minus four A C को मैं यूज करूंगा आंसर निकालने के लिए। तो चलिए मुझे मिलेगा d is equals to B square यानी माइनस ऑफ थ्री का square minus four into A की जगह आ जाएगा टू और सी की जगह आ जाएगा फाइव। तो ये हो जाएगा d equals to minus three का स्क्वायर इज नाइन, ठीक है। यहाँ पे माइनस फोर टू ज़ा एट, ये हो जाएगा माइनस फोर्टी। तो d आया आपका minus of thirty one, which implies that d is less than zero, that is no dis no real roots.
चलिए गुड टू गो। हाँ जी सर, अब इसका देखो स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहो तो। तो पहले वाले का हमें मिला कि भैया कोई रियल रूट्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं। सेकंड वाले को देखते हैं अपन फटाफट। थ्री एक्स स्क्वायर फिर से आपका ए है यहाँ पे अगर आप देखोगे तो थ्री बी है आपका minus of four root three and C है आपका यहाँ पे आप देखोगे तो फोर, राइट। फॉर्मूला वही है, d is equals to b square minus four a c, ठीक है। तो d would be equal to b square यानी माइनस फोर रूट थ्री का स्क्वायर, ठीक है, minus four into three into four, four into three into four. Now minus of four का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन एंड रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री, यहाँ पे भी हो जाएगा फोर इंटू फोर है सिक्सटीन इंटू थ्री, तो कुल मिला के डी की वैल्यू आएगी अगर आप देखोगे तो जीरो, यानी two real and equal roots. अब इसको हमें सॉल्व भी करना है भैया, तो इक्वेशन आपके यहाँ पे अगर आप देखोगे three x square minus four root three x plus four equal to zero, multiply करने पे आना चाहिए ट्वेल्व, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए कितना, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए अगर आप देखोगे तो कितना आना चाहिए भैया ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे, सर ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए माइनस फोर रूट थ्री। तो ये देखो थ्री एक्स स्क्वायर, अब ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे फोर रूट थ्री चाहिए तो दोनों के पास रूट थ्री तो होना ही चाहिए, so minus two root three x minus two root three x. अब आप इसमें मल्टीप्लाई करके देखो आपको मिलेगा यहाँ पे twelve plus four equal to zero. पहले दोनों में से आपने लिया कितना, थ्री एक्स कॉमन लिया, तो अंदर आएगा देखोगे अगर आप तो x minus two by root three, ठीक है, करेक्ट है ना। ये कैसे आया सर, देखिए थ्री कॉमन लेना था पर हमारे पास रूट थ्री ही था, तो रूट थ्री एक जाएगा, दूसरा वाला कहाँ से लाएंगे हम, डिनोमिनेटर में लाएंगे क्योंकि दो बार रूट थ्री होगा तब जाके वो थ्री हो पाएगा। तो बेसिकली देखो क्या करोगे आप, इसको अगर मैं लिखूं तो जब आपको थ्री एक्स कॉमन लेना है तो आप इसको लिखोगे कि भैया three x square minus two into root three into root three upon root three x. तो ये क्या हो गया, ये अब हो गया two into three upon root three x. अब तो कॉमन ले सकते हैं ना, वैसा ही हुआ यहाँ पे, ठीक है। पर ये हम कभी करेंगे नहीं क्योंकि हम अब बड़े हो गए भैया, कक्षा दसवीं में आ गए, तो सीधे इस स्टेप पे पहुंच सकते हैं। यहां से आप लोगे माइनस टू, यहां से आप कितना लोगे सर, यहां से हमें लेना पड़ेगा minus of two root three, So minus of two root three यहाँ से आप कॉमन लोगे तो अंदर आपके पास आएगा x, अब ये जाएगा माइनस, अब देखो रूट थ्री था नहीं तो नीचे आ जाएगा, था नहीं तो जब आप लाओगे तो रूट थ्री नीचे आएगा, फोर में से टू गया तो टू बचेगा, two upon root three is equal to zero. तो एक फैक्टर आया x minus two root three, दूसरा फैक्टर आया three x minus two root three equal to zero. तो आपका x आ गया या तो two root three, two by root three sorry, और यहां से भी जब आप निकालोगे तो ये भी हो जाएगा टू बाय रूट थ्री। तो x आया आपका real and equal, that is two by root three का। यहां तक कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर, आसानी से हो गया। चलिए बहुत बढ़िया, इजी है, गुड टू गो है, ठीक है। चलिए टू बाय रूट थ्री आपका आंसर आ गया, x की वैल्यू आ गई दोनों ही आपके रूट से, दोनों ही आपके जो फैक्टर्स थे उनसे। थर्ड वाला देखते हैं, a है आपका यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टू, b है आपका यहाँ पे अगर आप देखोगे तो माइनस सिक्स और c है थ्री। चलिए फॉर्मूला अपना सिंपल है, d equals to b square minus four a c, ठीक है। तो d would be equal to b square यानी यहाँ पे हो जाएगा माइनस सिक्स का square minus four into a की जगह आ जाएगा टू एंड सी की जगह आ जाएगा three. D would be equal to thirty six minus four two ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, डी आ जाएगा आपका ट्वेल्व। कितना आया डी की वैल्यू? डी की वैल्यू आ रही है ट्वेल्व, यानी इसके रियल रूट्स तो होंगे ही, ठीक है ना। क्या बोलते हो? हाँ जी सर, क्योंकि पॉजिटिव आ रहा है मतलब रियल रूट्स तो होंगे ही, तभी तो पॉजिटिव आ रहा है। चलिए अब वो निकालेंगे कैसे भैया, तो यहाँ पे आप देखोगे दो फैक्टर्स, दो नंबर्स जिन्हें ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए सिक्स और मल्टीप्लाई करने पे भी आना चाहिए सिक्स। ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे सिक्स और मल्टीप्लाई करने पे भी सिक्स। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपका मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से इसका आंसर आना तो असंभव लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे यूज होगा आपका क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। हालांकि जहां तक हम हमें पता है कि आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला नहीं करना है, फिर भी अगर अपन यूज करना चाहें यहाँ पे तो आप बोलोगे भैया देखो x is equals to कितना होगा sir, x equals to plus minus, यहाँ पे हो जाए x equals to कितना होता है formula, minus b plus minus root of d, जिसको b square minus four a c भी बोलते हैं, अपॉन टू ए। तो आप ये रखोगे x equals to minus b मतलब कितना सर, माइनस बी मतलब ये हो जाएगा minus of minus six plus minus root of twelve whole divide by two a मतलब टू इंटू टू, ठीक है। तो x is equals to minus minus plus, तो ये हो गया six plus minus root twelve को लिखा मैंने four into three whole upon two two ज़ा फोर। चलिए x equals to six plus minus अब फोर क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर है तो बाहर आ जाएगा, तो टू रूट थ्री हो गया होल डिवाइड बाय फोर। अब यहाँ पे मैं दोनों में से टू कॉमन ले लूंगा तो अंदर आ जाएगा three plus minus root three अपॉन फोर, जिसमें से टू और फोर कैंसिल हो सकते हैं तो उनको मैं कैंसिल कर दूंगा। तो मेरे पास बचेगा कितना, मेरे पास बचेगा three plus minus root three upon two, ठीक है। अब प्लस माइनस का मतलब क्या है कि आपकी x की दो वैल्यू आएंगी, एक यहाँ पे प्लस साइन के साथ three plus root three upon two और दूसरी आ जाएगी three minus root three upon two, ठीक है ना। ये दो वैल्यूज आपकी होंगी और ये हमने किया क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का इस्तेमाल करके। तो यहाँ ब्रैकेट में लिख दो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। चलिए गुड टू गो है, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं, जरा सी भी नहीं सर, आसानी से हो गया। इसका मिडिल टर्म स्प्लिटिंग नहीं हो पा रहा था इसलिए हमने क्वाड्रेटिक फॉर्मूले का यहाँ पे यूज किया है। चलो अब अपन थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पे देखो, find the value of k for which each of the quadratic equation has two equal roots. तो यहाँ पे आपका a हो जाएगा, अगर आप देखोगे तो टू, b हो जाएगा यहाँ पे आप देखोगे तो k, एंड c हो जाएगा थ्री, ठीक है। एंड d हमारा जो कैपिटल D है वो है जीरो, बिकॉज क्वेश्चन में दिया है क्या है भैया, इक्वल रूट्स, टू इक्वल रूट्स। तो d कितना हो जाता है, तो d हो जाता है आपका जीरो। अब d निकालने का फॉर्मूला भी एक है, तो d equals to b square minus four a c. यहाँ लिखा आपने using d equals to b square minus four a c, we get we get zero equal to b square, यानी b की जगह आ जाएगा आपका k, k square minus four into a की जगह आ जाएगा टू, इधर आ जाएगा थ्री, है ना, बिल्कुल सर। तो ये zero equals to k square minus कितना हो जाएगा सर, माइनस फोर टू जा एट, एट थ्री सा हो जाएगा ट्वेंटी फोर, वहां जाएगा तो twenty four is equals to k square. तो k की वैल्यू आएगी root of twenty four is the value of k। अब इसको अगर आप ब्रेक करोगे तो भैया ट्वेंटी फोर के जो आप अगर सोचोगे कितना आएगा तो भैया वो होगा sir four into six, right. तो root of four into six would give us k। Now four is a perfect square, तो बाहर आ जाएगा टू, रूट सिक्स रह जाएगा, तो two root six is the value of k। ये क्लियर है। लेकिन साथ में हम अक्सर प्लस माइनस लगाते हैं क्योंकि रूट से जब आप हटते हो तो प्लस माइनस लगाना चाहिए, ठीक है, ये क्लियर है। क्योंकि देखो माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तब भी आपको कितना मिलेगा सर, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तब भी नाइन मिलेगा, प्लस थ्री का करेंगे तब भी नाइन मिलेगा। तो इसलिए प्लस माइनस ये बताता है कि अगर आप plus of two root six consider करोगे तब भी सेम आंसर आएगा, minus of two root six consider करोगे तब भी सेम ही आंसर आएगा। क्लियर है। स्क्रीनशॉट अगर आप इसका लेना चाहें तो भैया एक बार देख लीजिए। सेकंड क्वेश्चन अपना समाप्त हो गया। थर्ड क्वेश्चन अब देखेंगे अपन यहाँ पे।
अगेन, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा इनकम्प्लीट है, पहले तो इसको सॉल्व करो। तो यहाँ पे हम कहेंगे k x square minus two k x plus six equal to zero. अब आपका ए कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा के, बी कितना हो जाएगा, तो बी हो जाएगा माइनस टू के एंड सी हो जाएगा यहाँ पे सिक्स। क्योंकि सवाल में दिया हुआ है इक्वल रूट, तो आप बोलोगे d equal to zero, bracket में लिख दोगे टू इक्वल रूट्स। भैया साफ साफ दिया हुआ है तो ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत है नहीं। अब using what, using d equals to b square minus four a c we get, चलिए d की जगह आ जाएगा जीरो, बी स्क्वायर मतलब यहाँ पे हो जाएगा minus of two k square minus four into a की जगह आ जाएगा k और c की जगह आ जाएगा सिक्स। अब zero equals to four k square minus six four twenty four k, तो ट्वेंटी फोर इस तरफ आ जाएगा, twenty four k equals to four k square. अब यहाँ पे आप देखोगे तो आप ऐसा भी लिख सकते हो या फिर इसको यहीं से आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। अगर मैं लिखूं तो फोर के आप ले लोगे यहाँ पे कॉमन, तो अंदर कितना हो जाएगा, तो अंदर हो जाएगा sir k minus six equal to zero. तो या तो आपका k आएगा जीरो या फिर आएगा सिक्स, ठीक। अब जीरो तो हो नहीं सकता, तो यहाँ पे आप क्या होगा भैया, k equal to zero is rejected. क्यों सर, किस खुशी में रिजेक्ट कर दिया बेचारे को? ध्यान से देखो, अगर मैं k इक्वल टू जीरो रख दूंगा तो मेरी इक्वेशन ही समाप्त हो जाएगी भैया। ये जीरो से मल्टीप्लाई होकर ये पूरा जीरो हो जाएगा, सिक्स इक्वल टू जीरो कभी होता ही नहीं है, तो वैसा कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो यहाँ पे हो जाएगा therefore k is equals to six. ये क्लियर है? जीरो क्यों रिजेक्ट हुआ? क्योंकि अगर मैं वहां पे जीरो रख दूंगा तो कुछ बचेगा ही नहीं भैया, सब कुछ खत्म हो जाएगा, इक्वेशन ही खत्म हो जाएगी। सिक्स इक्वल टू जीरो मिलेगा जो कि ट्रू भी नहीं है, तो कोई सेंस ही नहीं बनता के इक्वल टू जीरो रखने का, ठीक है। चलो स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, I hope so, good to go है। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे हमने समाप्त किया। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है is it possible to design a rectangular mango grove, मतलब garden basically, whose length is twice its breadth, ठीक है, एंड एरिया। तो यहाँ पे हम बोलेंगे लेट ब्रेथ बी एक्स, है ना, be x metres. So therefore according to question length would be कितना, तो sir length would be double यानी टू एक्स।
ठीक है ना, क्या लिखा तो है भैया, whose length is twice. Now area is 800 meter square, तो आपने यहाँ पे लिखा कि area is equal to 800 meter square, तो यहाँ पे आप लिखोगे L into B is equals to 800 meter, आपसे 800 लिख दिया आपने, L की जगह रखा आपने 2x, B की जगह रखा x equals to 800, solve किया आपने तो बोलोगे 2x square is equal to 800, x square निकालने के लिए 2 को वहां भेजना पड़ेगा, 800 डिवाइड बाय 2 यानी 400, ठीक है, तो आपका जो x होगा वो हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ 400, यानी x हो जाएगा आपका 20। अब यहाँ पे क्योंकि लेंथ है या फिर आप कह सकते हो कि मेजरमेंट है, तो इसलिए वो नेगेटिव वाला हम नहीं लेंगे, x equal to 20 and therefore breadth हो जाएगी आपकी 20 मीटर्स एंड लेंथ इसकी डबल यानी 40 मीटर्स। चलिए क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं, जरा सी भी नहीं सर, हमारी लेंथ आई 20, ब्रेथ आई 40। सवाल वैसे यहाँ पे था तो हमें लगा शायद फॉर्मूला वगैरह कुछ यूज होगा, पर उसके बिना ही हमारा काम हो गया, तो हम क्यों ही फॉर्मूले को जबरदस्ती के इंसर्ट करें। बहुत लोग क्या बोलेंगे सर इक्वेशन में रख के देखें क्या, क्यों करना है, जब उसके बिना ही हमारा काम हो जा रहा है तो फिर let it be, don't get too much panicked about it, जितना है उतना ठीक है। ये तो एक्सरसाइज में है तो हमको लग रहा है फॉर्मूला यूज करो, नहीं होता अगर एग्जाम में डायरेक्टली आ जाए तो हम क्या बोलेंगे भैया सिंपल क्वेश्चन है सॉल्व करना है। चलो अब यहाँ पे is the following situation possible, if so determine the their present ages. चलिए the sum of ages of two friends is 20 years, ठीक है, तो let age of one person be x, be कितना, बी एक्स ईयर्स, ठीक है, तो यहाँ पे आप कहोगे therefore age of his friend, age of friend would be F R I E E N D, यही स्पेलिंग है ना, F R I E N D S, हाँ, age of his, age of friend would be कितनी, देखो दोनों के एजेस का सम दिया है 20, दोनों को जोड़ने पे 20 है, तो अगर एक की है x तो दूसरे की हो जाएगी 20 माइनस एक्स ईयर्स, राइट है ना, कि भाई दोनों को जोड़ने पे अगर 20 आ रहा है तो एक ही x है दूसरे की 20 माइनस एक्स हो जाएगी, सिंपल। 4 years ago, now 4 years ago ages would be या would have been, ages would have been कितनी, ages would have been X minus four and twenty minus x minus four years. भाई चार साल पहले की एज तो ये होगी ना, दोनों को माइनस करेंगे। Product of their ages was forty eight, ठीक है, प्रोडक्ट कितना था भैया, प्रोडक्ट है आपका फोर्टी एट, ठीक है। तो ये तो हो गया x माइनस फोर, तो एक लिख दिया आपने x माइनस फोर। दूसरा हो जाएगा देखो ट्वेंटी माइनस फोर मतलब हो जाएगा sixteen minus x is equals to forty eight. अब यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन हम करेंगे, ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे, x इंटू सिक्सटीन हो जाएगा सिक्सटीन एक्स, ठीक है, माइनस फोर इंटू सिक्सटीन हो जाएगा माइनस ऑफ सिक्सटी फोर, ठीक है, फिर माइनस एक्स इंटू एक्स हो जाएगा माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर, फिर माइनस एक्स माइनस फोर कितना हो जाएगा प्लस फोर एक्स, और लगे हाथ में फोर्टी एट को भी यहीं ले आता हूँ तो वो हो जाएगा minus of forty eight equal to zero. अब ये हो गया minus of x square plus twenty x minus यहाँ पे आठ चार बारह, एक कैरी छोड़ दस, एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह इक्वल टू जीरो। तो ए आ गया आपका यहाँ पे, अगर आप देखोगे माइनस वन, बी आ जाएगा आपका यहाँ पे ट्वेंटी एंड सी आ जाएगा माइनस ऑफ वन वन टू। तो डी होता है हमारा b square minus four a c, ठीक है। So d would be equal to कितना सर, बी स्क्वायर मतलब twenty square minus four into minus one into minus one one two. चलिए डी हो जाएगा यहाँ पे आप देखोगे तो दो बीस का स्क्वायर मतलब चार सौ, माइनस माइनस प्लस, लेकिन एक माइनस हो रहा है तो कुल मिला के तीन माइनस है, तो तीन माइनस का एंड रिजल्ट क्या होगा, कुल मिला के माइनस ही होगा, ठीक है। अब आप मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर्टी एट आया, नेगेटिव की तरफ जा रहा है तो आप बोलोगे d is equals to minus of forty eight, which means d है आपका लेस देन जीरो, मतलब नो रियल रूट्स, मतलब दिए गए सिचुएशन का आंसर पॉसिबल नहीं है। और जैसे आपने लिखा नो रियल रूट्स, आप क्या लिखोगे, the situation is not possible, simple. और क्योंकि सिचुएशन पॉसिबल नहीं है इसलिए हमारा आंसर निकालना भी पॉसिबल नहीं है। Clear, good to go, screenshot, ठीक है। समझ में आया आपको, कोई खास दिक्कत तो नहीं आई। मेन था कैसे एजेस निकालनी, तो पहले की एक्स और दोनों का जोड़ के अगर अड़तालीस आ रहा है, बीस आ रहा है, तो दूसरे की हो गई बीस माइनस एक्स। फिर आपने कहा कि भैया दोनों की चार साल पुरानी एज निकालनी, तो चार साल माइनस कर दी दोनों की एज में से। प्रोडक्ट आया था कुछ ऐसा, मल्टीप्लाई किया, सॉल्व किया, इक्वेशन बनाई, डी की वैल्यू है लेस देन जीरो, मतलब नो रियल रूट्स, मतलब सिचुएशन पॉसिबल नहीं है भैया। चलिए अब प्रोबेबली हमारी एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे हमारे समक्ष। Is it possible to design rectangle triangle of perimeter eighty and length? अब देखो यहाँ पे कि लेट ब्रेड्थ बी एक्स, Breadth be x meters. And if this is the case, यहाँ पे आपने लिखा भैया according to question perimeter P is equal to कितना है, तो सर P है 80 मीटर्स। तो if I take it further 2 into L plus B हो जाएगा, यहाँ पे आप देखोगे 80, तो L प्लस B मिलेगा मुझे equal to 80 divide by 2 यानी 40, 40। तो L तो हमें पता नहीं है, B की जगह रख दिया मैंने x इक्वल टू 40, तो L मुझे मिल गया यहाँ से 40 माइनस एक्स। ये क्लियर हुआ। तो जो पेरीमीटर मुझे दिया था उसका क्या यूज था, उसी की सहायता से मैं लेंथ और breadth in terms of x निकाल पाया, वरना नहीं निकाल पाता। ठीक है, अब सवाल में और क्या दिया है कि now area is equals to how much, तो now area is equal to 400। ठीक है, तो आपने लिखा यहाँ पे L into B is equals to 400। L की वैल्यू हमें मिली है 40 माइनस एक्स, तो आपने लिखा यहाँ पे 40 माइनस एक्स। ब्रेड्थ हमें नहीं पता है फिलहाल, तो हमने लिख दिया x क्योंकि वही हमने उसको नाम दिया था। सॉल्व करना स्टार्ट किया, अंदर मल्टीप्लाई किया, 40x minus x square minus four hundred equal to zero. एक ही बार में कर दिया, 400 को यहाँ भी ले आए और यहाँ ब्रैकेट भी ओपन कर दिया। रीअरेंज किया तो minus of x square plus forty x minus four hundred equal to zero. तो आपका ए हो जाएगा यहाँ पे आप देखोगे माइनस वन, बी हो जाएगा यहाँ पे आप देखोगे फोर्टी, एंड सी हो जाएगा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो minus of four hundred. Now if we solve this, हमें निकालना पड़ेगा d, तो आपने लिखा d equals to b square minus four a c a c. ठीक है, तो आपने लिखा यहाँ पे d equals to b square मतलब 400 का स्क्वायर, नहीं कितना है b, सर b है 40, लिखा यहाँ पे 40 स्क्वायर माइनस फोर इंटू कितना, sir minus one into minus of four hundred. चलिए 40 का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड दो जीरो माइनस माइनस ये हो जाएगा, तीन माइनस हो जाएंगे तो माइनस ही बचेगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन तो ये भी आ गया सोलह सौ, तो डी आ गया आपका यहाँ पे जीरो। डी जीरो मतलब आपके यहाँ पे आएंगे two real and equal roots. ठीक है ना, ये क्लियर है जी। चलो अब अगर दो रियल एंड इक्वल रूट्स है तो भैया फिर तो लेंथ ऑफ ब्रेथ निकालनी पड़ेगी। चलो उसके लिए हम ले लेंगे ब्लैंक स्क्रीन। इक्वेशन क्या थी हमारी, इक्वेशन थी minus of x square plus forty x minus four hundred, तो minus of minus of x square plus forty x minus four hundred equal to zero. Minus of x square multiply करने पे 400, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे 40, बहुत ही सिंपल मामला होता है। यहाँ पे अगर आप देखो तो plus twenty x minus plus twenty x, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी हो जाएगा फोर्टी, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी हो जाएगा फोर हंड्रेड, और क्योंकि minus of four hundred and minus of x square है तो माइनस माइनस मिलके हो जाता है प्लस, तो मतलब अपन सही जा रहे हैं। आपने लिया माइनस ऑफ एक्स कॉमन, अंदर आया एक्स माइनस ट्वेंटी, है ना, क्योंकि प्लस साइन था, माइनस बाहर लोगे तो वो अंदर का प्लस हो जाएगा माइनस। यहाँ पे आपने लिया प्लस ट्वेंटी कॉमन तो अंदर आ जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी, तो आपके दो फैक्टर्स आएंगे मोटा माटी x minus twenty and minus x plus twenty. Anyway दोनों में से किसी को भी जीरो के बराबर रखो, x इक्वल टू ट्वेंटी ही मिलेगा। तो यहाँ पे आपकी ब्रेथ कितनी हो जाएगी, therefore breadth would be equal to twenty metres and length would also be twenty metres. तो है वो रेक्टेंगल पर थोड़ा थोड़ा स्क्वायर जैसा दिख रहा है, मतलब बेसिकली स्क्वायर ही है, लेकिन उसको कहा आपने रेक्टेंगल था इनिशियली, पर हमें ये शेप तो पता नहीं, हमें सिर्फ डायमेंशन बताने थे। अब डायमेंशन अगर बराबर आए हैं तो हमारा फॉल्ट तो नहीं है। चलो स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहें तो पहले यहाँ से शुरू कर लें, ठीक है, उसके बाद फिर यहाँ पे आ जाएं कैलकुलेशन के लिए और फिर आ जाते हैं अपन अपने एंडिंग पे। फटाफट दो मिनट में अपन पूरे चैप्टर को एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि हमारा स्ट्रांगली ये चैप्टर खत्म हो जाए। तो देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन अगर एक वेरिएबल में है तो जनरली कुछ इस फॉर्म की होती है, जहां पे ए बी सी आपके रियल नंबर्स हैं और a has to be always not equal to zero. अगर जीरो के बराबर हो जाएगा तो क्वाड्रेटिक खत्म हो जाएगी, ठीक है। देन आपका जो है एक वैल्यू ले लीजिए अल्फा, एक रियल नंबर है अल्फा जो कि रूट कहलाता है। कब? जब उसको आप इक्वेशन में रखते हैं और आपकी इक्वेशन हो जाती है सेटिस्फाई, कुछ इस प्रकार कि वो वैल्यू रखते हैं इक्वेशन आ गई जीरो। तो यही जो हमारे रूट होते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, इन्हें पॉलिनोमियल्स के साथ जीरो टर्म के साथ कहा जाता है कि ये जीरोस हैं, नाम उनका अलग रखा हुआ है, ठीक है। और जो आपका ये पूरा कॉन्सेप्ट है किसका, जीरोस का, रूट का, सॉल्यूशंस का, वो सब एक ही चीज कन्वे करते हैं, बस नाम अलग अलग है अलग अलग जगह के हिसाब से, ठीक है। देन यहाँ पे अगर आप फैक्टराइज करना चाह रहे हैं किसी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को, तो फिर आप क्या करते हैं, तो फिर आप वहां पे उसको फैक्टराइज करते समय प्रोडक्ट में एक्सप्रेस करते हैं किसके, दो लीनियर फैक्टर्स के, जो कि अब, अब तक हमने सारे क्वेश्चंस में किया है, ठीक है। फिर उन्हीं की सहायता से हम आसानी से जीरोस निकाल लेते हैं, ठीक है, हर एक फैक्टर को जीरो से इक्वेट करके, जो कि अब तक आपने सारे क्वेश्चंस में प्रैक्टिस किया है, है ना। चलो अब इसके बाद एक क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है जो कि आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, जीवन में बहुत काम आता है। Minus b plus minus b square minus four a c upon two a. इसमें से इस अंदर वाले पार्ट को b square minus four a c को लोग डी भी कहते हैं, और इसी के हिसाब से हम यहाँ पे बताते हैं कि इनकी कब वैल्यूज होंगी तो आपके रियल रूट्स आएंगे। जैसे अगर आप देखोगे b square minus four a c अगर जीरो से बड़ा है तो फिर आप कहते हो टू डिस्टिंक्ट रूट्स, ठीक है, अगर जीरो के बराबर है तो दो इक्वल रूट्स और अगर जीरो से कम है तो फिर नो रियल रूट्स। इस तरीके से पूरा आपका ये सेटअप चलता है, ठीक है, ध्यान रखना इनको। चलिए, तो with this we come to the end of our session. हमारे जितने भी सेशंस होते हैं उनकी इंपॉर्टेंट और खास बात क्या है कि आपको ऑनलाइन लेक्चर्स मिलते हैं, लाइव क्लासेस मिलती हैं और आपको डीपीपी शीट्स मिलते हैं जिनके सॉल्यूशन वीडियोस भी प्रोवाइड कराते हैं। तो सिर्फ समस्या नहीं देते, हम जीवन में समाधान भी प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। Hand written notes and study material भी आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं और इसी वजह से हम बनते हैं India's most trusted online platform for class nine to twelfth. आपको बस क्या करना है, अच्छे से पढ़ाई करनी है एंड हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है जहां पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे और आप बड़ी आसानी से अपनी पूरी पढ़ाई को कर पाएंगे। हमसे आप अगर और संपर्क करना चाहते हैं तो हमारा यहाँ पे contact number and WhatsApp number दिया है जिसके थ्रू आप definitesuccess को कनेक्ट कर सकते हैं। सेशन को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को subscribe करना मत भूलना। इन छोटे-छोटे एफर्ट से ही हम अपने विजन तक पहुंच पाएंगे और उसमें आपका सपोर्ट और आपका प्यार थ्रू दीज मैनर्स बहुत ज़रूरी है। अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें, माँ बाप की सेवा करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली को सपोर्ट करें एंड यस, अपनी तबीयत का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। All the best for the exams, क्योंकि आजकल हर हफ्ते होते रहते हैं। Take care of your health, bye bye, see you soon, take care.